जब कि विवी आपको बीम ढालना होता है चाहे वो अपना प्लिंद बीम हो या फिर नीचे का ग्राउंड बीम तो वहां पर आपको सेट्रिंग के दवरान में आपको कही तरह से गलती हो जाता है और उस गलती को लेकर आपको जिंदगी वार आपको कभी न कभी खाम्याजा भरना होता है तो दोस्तो उसी तरीके का जो गलती आपको नजर में आता है जब आपका कंक्रीटिंग काम होता है तो जिस तरीके से कंक्रीटिंग का सबसे बड़ा जान होता है सीमेंट में और सीमेंट अगर आपका सलेरी बहा गया जैसे कि यहाँ पर काम जो हुआ है वो अ पूरी तरीके से आप गाप ने फिल कर पाईयेगा जो गाप आप फिल कर किजीए वह अपना ज्यादा तर आपको कॉललं का जहां जक्षन होता है वहां से आपको ज्यादा तर श्लणी भाज जाता है तो यह ध्यां देना होता है दोस्तों कि आपको इस तरीके का gap जो है नीचे में नहीं करना है यह कहां से आपको gap कम हो जागा तो आपको ply का आपको अच्छी तरीके का wooden आपको settling में लगाना है जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं दो wooden का जो तक्ता है उसको fix किया गया है जो कि अपना batten के मदद से वह भी आपको कुछ दूरी में जैसे कि यहाँ पर एक एक मीटर के दूरी में आप यहाँ से लगा सकते हैं जिससे क्या होगा दो तक्ता के अगर दूरी का बात करें तो एक मीटर क्यूंकि जो gap रहता वह अपना fix रहेगा क्यूंकि जब भी concreting करते हैं और vibrator लगाते हैं तो वहां का जो gap रहेगा दो plank के बीच में जो settling के बीच में वह अपना टसमस इधर से उधर हो जाता है तो उसको उसको लेगर आपको यहाँ पर इस तरीके से दूसरा आप यह भी चेक कर लिजिए जो आप ऊडेन जो अपना तक्था यूज किये हैं settling के दोरान में तो आपको डेर सारी काम settling कई जगा पर यूज करके उसके बाद से यूज हुआ होता है तो कितना wastage जो हता है वह अपना wastage इस तरीके से आपको निकल जाएगा तो based जो wooden है वही आपको ply में आपको settling के दोरान लगाना है और जो waste है उसको हटा देना है तो यह आप contractor से बात करके जितना भी आपका अगर wastage तरीके से wooden है जो अपना अच्छी तरीके से जिसका finishing है उस तरीके आपको settling नहीं लगाना है सो आपको यही चीज आपको ध्यान देना है कि settling जो करते हैं वह अपना ऊड के इंस्टिट में apply जो हता वह based होता है gap आपको जो बैटन से लगाना है और gap जो नीचे से है वह cement slurry न भाना चाहिए उस gap को अच्छी तरीके से फिल करना होता जब भी आप concreting करते हैं एक अपन आप beam का settling करते हैं चाहिए वह beam आपका ground beam हो या फिर आपको footing beam तो वहाँ पर भी आपको इसी तरीके से ध्यान देना है प्लिंद beam, seal beam, linten beam या फिर आपका छत का beam तो आपको इसी तरीके से settling को check कर लेना है और देख लेना है कि कहीं पर आपका गलती हो रहा है कि नहीं हो र लेते हैं उसके बाद से जो concreting बनेगा वो अपना एकदम से high strength concrete रहेगा आपका beam रहेगा और सालों साल आपका घटी का रहेगा तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में इसी तरीके टॉपी को लेकर तब तक के लिए good bye